Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number seven, which of the following triplets are Pythagorean. आपको फाइंड करना है कि इनमें से कौन सा ट्रिपलेट जो है Pythagorean है, ठीक है। और यहां पर चलिए सॉल्व करते हैं। तो पहले समझ लेते हैं कि Pythagorean triplets का मतलब क्या होता है। देखिए, Pythagorean triplets वह तीन नंबर का कॉम्बिनेशन है, मतलब ए बी सी, इन तीन नंबर के कॉम्बिनेशन को बोलेंगे कि ये Pythagorean ट्रिपलेट है यदि फर्स्ट टू का स्क्वायर का सम मीन्स ए और बी का स्क्वायर कर दीजिए और उनको ऐड कर दीजिए, यदि ये जो आता है वह इक्वल आता है थर्ड के स्क्वायर के बराबर आता है, then we can say that A B C जो ये ट्रिपलेट है that is Pythagorean. Okay, तो हमें समझ में आ गया कि क्या मतलब कब बोलेंगे Pythagorean ट्रिपलेट। तो अब हमें पहले से स्टार्ट करना चाहिए फर्स्ट। तो यहां पर हम दो मेथड से करेंगे सॉल्व, ठीक है, ईच वन को, और आप ध्यान समझिएगा, सब सारा देख लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि दोनों मेथड से कैसे करेंगे। देखिए, पहला मेथड तो इसके डेफिनेशन में बेस्ट है। तो हम पहले क्या करेंगे, फर्स्ट मेथड में we have, हमारे पास पहले फर्स्ट और सेकंड का स्क्वायर करके निकालेंगे क्या आ रहा है, ठीक है। तो we have eight square plus fifteen square. तो फर्स्ट टू का स्क्वायर का सम जो भी आएगा यदि थर्ड का स्क्वायर के बराबर आ जाता है तो we can say that this triplet is Pythagorean. तो एट स्क्वायर प्लस फिफ्टीन स्क्वायर निकालेंगे हम यहाँ पे, तो आपका निकलेगा यहाँ पर सिक्सटी फोर प्लस फिफ्टीन का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव। अब इस मेथड में यही आपका डिफिकल्टी सिचुएशन है या डिफिकल्ट बात यही है कि इसमें स्क्वायर आपको जानना पड़ेगा या स्क्वायर करना पड़ेगा, थोड़ा सा लेंदी पड़ेगा ये, ठीक है। लेकिन दूसरा वाला मेथड जो है सिंपल है और बहुत आसान है। देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये हो गया sixty four plus two twenty five और इनको यदि ऐड करेंगे तो मिलेगा क्या, five and four nine, two and six eight and two, two eighty nine. और टू एटी नाइन जो होता है वह सेवनटीन का स्क्वायर होता ही है। It implies हमें मिल गया क्या, एट का स्क्वायर प्लस फिफ्टीन का स्क्वायर इक्वल टू आ गया सेवनटीन का square. So given triplet means eight, fifteen and seventeen is Pythagorean, is Pythagorean. Okay, तो हमने ये पहले मेथड से प्रूव कर दिया, लेकिन मेथड नंबर टू क्या है, ये इसको मैं यहां लिख लेता हूं मेथड नंबर वन। मतलब ये जो मेथड नंबर वन है वह प्रॉपर्टी पर बेस्ड है, ठीक है। और ये जो मेथड करने वाला हूं ये भी प्रॉपर्टी पर ही बेस्ड है, लेकिन सिंपल मेथड है, ट्रिक मेथड है, ट्रिकी मेथड। तो मेथड नंबर टू, तो मेथड नंबर टू में ये है कि पहला वाला जो डिजिट है, मतलब मेथड नंबर टू में हम लोग ये समझेंगे कि कोई भी Pythagorean ट्रिपलेट जो होता है वह इस फॉर्म का होता है, टू एम m square minus one and m square plus one. कोई भी Pythagorean ट्रिपलेट इसी फॉर्म का होता है, मतलब कि टू एम और एम स्क्वायर माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस वन, मतलब कि यहाँ पर पहला वाला जो ट्रिपलेट का जो पहला वाला जो नंबर होगा वह टू एम के फॉर्म का होगा। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, पहले एट का टू एम निकाल लेंगे। तो हम दूसरे वाले मेथड में कर रहे हैं, ठीक है। वी हैव, हम पहले निकालेंगे क्या, two m equal to eight. यहाँ पर क्या है, पहले वाले में two m equal to eight है, यहाँ पर एम की वैल्यू निकाल लीजिए, क्या मिलेगा, टू फोर जा एट, फोर मिला। अब देखिए कि जो यहाँ पर, यहाँ पर ये m की वैल्यू रखने पर और ये जो नंबर है सेकंड वाला वो एग्जैक्टली वही आ रहा है क्या, फिफ्टीन आ रहा है। तो हम चेक करेंगे तो इट इंप्लाइज हमें मिलेगा कि m square minus one equal to मिलेगा फोर का स्क्वायर माइनस वन, मतलब कि फोर का स्क्वायर मतलब कि सिक्सटीन माइनस वन, मतलब आ जाएगा फिफ्टीन। और देखिए ये थर्ड सेकंड वाला क्या है, फिफ्टीन है। Also it implies m square plus one is equal to four square plus one equal to sixteen plus one means seventeen. ठीक है, मतलब कहने का है ना, बस m का स्क्वायर कर लीजिए और देखिए कि एक माइनस करके आ रहा है कि नहीं सेकंड वाला, और एक प्लस करने पर थर्ड वाला जो ट्रिपलेट है वो आ रहा है कि नहीं। तो हमारा देखिए दोनों नंबर्स आ गए फिफ्टीन और सेवनटीन। तो क्लियरली हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ से भी clearly given triplet is Pythagorean, given triplet is Pythagorean. तो क्लियरली हम ऐसे सबका फाइंड करेंगे। चलिए हम सेकंड फाइंड करते हैं, आप इरेज कर लेते हैं, आपको नोट कर। ओके, क्वेश्चन नंबर सेकंड, मतलब सेवन का ही सेकंड पार्ट है यहाँ पर। तो हम यहाँ पर करेंगे पहले मेथड से, वी हैव, यहाँ पर पहले हम स्क्वायर कर लेंगे फर्स्ट टू के, माने फर्स्ट टू जो triplets हैं उनको हम स्क्वायर कर लेते हैं, और यदि इनका सम का स्क्वायर जो है थर्ड के स्क्वायर के बराबर आता है तो हम कहेंगे कि ये Pythagorean है। तो 18 का स्क्वायर कितना होता है, 324 प्लस 80 का स्क्वायर होता है 6400। अब इनको ऐड करेंगे तो मिलेगा 4 और 0 4 एंड 0 एंड 2 2 हो गया, six, sorry four and three seven and six, तो इतना आ गया। अब हम देखना चाहते हैं कि 18 के स्क्वायर के बराबर आता है कि नहीं, सॉरी यहाँ पे 82 का स्क्वायर, तो थर्ड है आपका 82 का स्क्वायर कर लेते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पर 82 का स्क्वायर करने के लिए हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 82 में, तो टू टू जा फोर हो जाएगा और एट टू जा सिक्सटीन, एट टू जा सिक्सटीन और सिक्सटीन सिक्सटीन कितना हो जाएगा, थर्टी टू हो जाएगा, थर्टी टू का टू हो जाएगा, three carry over and eight eight जा sixty four, sixty four and three sixty seven, बिल्कुल एग्जैक्टली वही आ रहा है, ठीक है, सिक्स सेवन टू फोर। तो हम लिख सकते हैं कि सिंस, सिंस 18 का स्क्वायर प्लस 80 का स्क्वायर ये इक्वल आ रहा है 82 के स्क्वायर के, देयरफॉर सो Given triplet given triplet is Pythagorean is Pythagorean. तो ये आपका पहला मेथड है, ठीक है। मेथड नंबर टू, यहाँ पे हम लिख लेते हैं method number one. Method number two क्या है, इसमें करना क्या है कि पहले पहले आपको पहला जो ट्रिपलेट है उसको मान लेना है टू एम। तो we have two m equal to eighteen. यहां से आप एम की वैल्यू निकाल लीजिए, तो एम की वैल्यू निकालेंगे तो मिलेगा हमें नाइन, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि एम के फॉर्म में जो ट्रिपलेट होते हैं वो होते हैं ये टू एम और m square plus one second वाला होता है, और m square sorry m square minus one होता है पहले वाला, सॉरी सेकेंड वाला जो होता है वो माइनस वन होता है, और थर्ड वाला होता है एम स्क्वायर प्लस वन। यही होता है triplets. तो आपको ये एम बराबर मिल गया नाइन, तो हम सेकेंड ट्रिपलेट निकाल सकते हैं। तो सेकेंड ट्रिपलेट यदि निकालने पर हमें आता है यहाँ पर फोर्टी एट, सॉरी यहाँ पर एट्टी आता है, तो हम कहेंगे कि सही जा रहे हैं हम, ठीक है। तो हम निकालेंगे यहाँ पर m square minus one means आ जाएगा nine square minus one means nine nine जा एट्टी वन माइनस वन मीन्स आ जाएगा एट्टी। देखिए एट्टी आ गया यहाँ पे, तो जब एट्टी आ गया इसका मतलब कि हम सही जा रहे हैं बिल्कुल। यहाँ पर दूसरा ट्रिपलेट जो है करेक्ट आ रहा है हमारा। अब निकाल लेंगे एम स्क्वायर प्लस वन, तो यहाँ पे करेंगे तो नाइन स्क्वायर प्लस वन होगा, मीन्स एट्टी वन में प्लस वन करना है, मतलब कि एट्टी टू होगा। और बिल्कुल आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एट्टी टू दिया हुआ है, क्लियरली क्लियरली आपको मिल गया clearly given triplet, given triplet is Pythagorean, is Pythagorean. ऐसे ही जो है आप सभी का सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक ऐसा कर लेता हूं, एक और एग्जांपल कर लेते हैं जिसमें कि Pythagorean नहीं होगा, ठीक है। तो हम ले लेते हैं थर्ड, थर्ड जो है Pythagorean नहीं है, तो इसको बस चेक करके दिखा देते हैं, उसके बाद से आप सारे क्वेश्चन ऐसे ही सिमिलरली जो है कर सकते हैं दोनों मेथड से। ओके, तो पहले हम कर लेते हैं यहाँ पर थर्ड, जो कि ओके, तो थर्ड आपका है, थर्ड एग्जाम्पल सॉल्यूशन थर्ड का we have, हम क्या करना पड़ेगा कि पहले फर्स्ट टू triplets के squares का सम करना होगा और देखना होगा कि ये थर्ड के स्क्वायर के सम के बराबर, थर्ड के स्क्वायर के बराबर आता है कि नहीं। तो फोर्टीन के स्क्वायर कितना होता है 196 प्लस फोर्टी एट का स्क्वायर हमें निकालना पड़ेगा, तो फोर्टी एट और फोर्टी एट, एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, फोर हो जाएगा, सिक्स कैरी ओवर। पहले हम इन दोनों मल्टीप्लाई करते हैं, फिर ऐसे से कर लेते हैं, तो एट फोर जा thirty two, thirty two and thirty two sixty four हो जाता है, सिक्सटी फोर में सिक्स ऐड करेंगे तो sixty four and six seventy हो जाएगा, सेवेंटी का zero, seven carry over, four four जा सिक्सटीन हो जाएगा, sixteen and seven twenty three, तो मतलब आ जाएगा ये टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड फोर। इनको ऐड कर लेते हैं तो मिलेगा हमें four and six zero, ten हो गया, और नाइन वन टेन और जीरो, टेन का zero, one carry over again, one and one two and three five, फिर ये टू हमारा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आ गया। अब यहाँ पर देखते हैं कि फिफ्टी वन का स्क्वायर आता है कि नहीं आता इतना, तो फिफ्टी वन का अब कर लेंगे यहाँ पर स्क्वायर, तो फिफ्टी वन का स्क्वायर भी निकालना पड़ेगा, फिफ्टी वन इंटू फिफ्टी वन, तो वन वन जा वन होता है, फिर फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, और फाइव फाइव टेन हो जाएगा, टेन का zero, one carry over, okay five five twenty five, twenty five one twenty six, means two six zero one आएगा, जो कि इक्वल टू नहीं है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के। तो लिख सकते हैं since fourteen square plus forty eight square is not equal to fifty one square, therefore the given triplet, the given triplet is not Pythagorean, triplet is not Pythagorean. ठीक है, मतलब पाइथागोरस के Pythagorean triplets के डेफिनेशन के अनुसार हमने किया है यहाँ पर, और ये आपका है मेथड वन। अब करते हैं मेथड नंबर टू से, इसी क्वेश्चन को करते हैं मेथड नंबर टू से, और आपको दिखाते हैं कि ये Pythagorean नहीं होगा फिर भी। देखिए पहले पहले क्या करना पड़ता है कि जो पहला जो ट्रिपलेट दिया हुआ है उसको हम टू एम इक्वल टू मान लेते हैं, तो लेट, हाँ लेट करके लिखना अच्छा रहेगा, टू एम इक्वल टू मान लेते हैं फोर्टीन, इट इंप्लाइज यहाँ से एम क्या मिलेगा, एम मिल जाएगा सेवन। अब हम देखते हैं कि जो सेकंड वाला है वो एम स्क्वायर माइनस वन आना चाहिए, मीन्स uh, हम निकाल लेंगे अब यहाँ पर m square minus one, means seven का square minus one, means forty nine में से वन माइनस करेंगे, मीन्स मिलेगा फोर्टी एट। क्या ये सेकंड आ रहा है? बिल्कुल सेकंड आ रहा है, तो यहाँ तक तो करेक्ट आ रहा है। अब हम करेंगे एम स्क्वायर प्लस वन, और एम स्क्वायर प्लस वन क्या होता है, वो थर्ड ट्रिपलेट होता है, तो एम स्क्वायर प्लस वन जो है आना चाहिए कितना, फिफ्टी वन आना चाहिए। चलिए देखते हैं, तो seven square plus one means forty nine में हम एक ऐड करेंगे जो कि आएगा फिफ्टी, फिफ्टी वन नहीं आएगा, तो इसीलिए हमें मिल रहा है क्या, फिफ्टी, फिफ्टी आ रहा है but not equal to fifty one, ये फिफ्टी वन के बराबर नहीं आ रहा। देयरफॉर, देयरफॉर आप लिख सकते हैं डायरेक्टली यहाँ पर कि the given triplet is not Pythagorean, given triplet is not Pythagorean. अब यहाँ पर हमें जो है थोड़ा सा फास्ट करके बता देता हूँ आपको, ठीक है। आप ऐसे ही कर लेंगे, जो लेंदी मेथड है जो आप एग्जाम में लिखेंगे जिस तरीके से मैंने बता दिया। अब सबका मैं सिंपल मेथड से बता देता हूँ। देखिए कैसे, टेन को हम लिखेंगे यदि two m, two m equal ten, तो क्या मिलेगा, एम बराबर मिलेगा फाइव, राइट। फाइव मिलेगा तो फाइव का स्क्वायर करके और वन माइनस करेंगे तो ट्वेंटी फोर आना चाहिए, मतलब कि फाइव के स्क्वायर माइनस वन, मतलब कि ट्वेंटी फाइव माइनस वन, मतलब कि ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा, राइट। मतलब ये करेक्ट है। और अब जो है m square minus one, m square plus one करना पड़ेगा। एम स्क्वायर मतलब कि फाइव का स्क्वायर प्लस वन, मतलब कि ट्वेंटी फाइव प्लस वन मतलब ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स आ गया बिल्कुल ही, ये करेक्ट हो गया। मतलब कि ये भी क्या है, Pythagorean ट्रिपलेट है। मतलब हमारा ये फर्स्ट वाला, सेकेंड एंड फोर्थ, ये हमारा Pythagorean ट्रिपलेट हो गए। अब यहाँ चेक करते हैं, तो पहले मैं इरेज कर लेता हूँ, ठीक है। तो जैसे मैंने ये किया है वैसे आप कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए मैं इसको लेंथी में नहीं बता रहा, थोड़ा शॉर्टकट में बता दे रहा हूँ ताकि आप कर लें इसको। देखिए सिक्सटीन, सिक्सटीन को आप ले सकते हैं टू एम इक्वल टू, पहले मान लीजिए सिक्सटीन, तो एम बराबर क्या मिल जाएगा एट, तो एट मिल गया। अब यहाँ दूसरा लाने के लिए क्या करना पड़ेगा कि एम स्क्वायर माइनस वन करना होगा, मतलब कि एट का स्क्वायर माइनस वन, मतलब कि eight sixty four minus one करेंगे तो मिलेगा सिक्सटी थ्री, करेक्ट है बिल्कुल, सेकंड आ रहा है, ओके। अब एम स्क्वायर प्लस वन करेंगे जो कि थर्ड ट्रिपलेट निकलेगा इससे, और ये निकलेगा eight square plus one equal to हो जाएगा सिक्सटी फोर प्लस वन, मतलब कि हो जाएगा सिक्सटी फाइव। देखिए सिक्सटी फाइव दिया वहाँ पे, मतलब कि ये भी क्या है, ट्रिपलेट है। फोर वाला भी करेक्ट है, फिफ्थ वाला भी करेक्ट है बिल्कुल। This is Pythagorean. अब करते हैं सेवेंथ, तो यहाँ पे ट्वेल्व को मान लेंगे two m, it implies m बराबर आ जाएगा क्या, टू से डिवाइड कर देंगे तो मिलेगा आपको सिक्स। अब जो है सिक्स का स्क्वायर करके एम स्क्वायर माइनस वन करेंगे, means six square minus one क्या मिलेगा, thirty six minus one means thirty five. ठीक है, थर्टी फाइव आ रहा है आपका सेकंड वाला ट्रिपलेट। अब करेंगे क्या, एम स्क्वायर प्लस वन कर लेंगे, तो यहीं पे कर लेते हैं m square plus one means six square plus one means thirty six plus one. क्या थर्टी सिक्स प्लस वन कितना आएगा, थर्टी सेवन आएगा, लेकिन थर्टी सेवन तो ये नहीं है, थर्टी एट है। It means this is not a, this is not Pythagorean, ये Pythagorean नहीं है। तो मतलब कि आपका सिक्स्थ वन वाला, सिक्स्थ वाला और ये सिक्स्थ एंड थर्ड Pythagorean जो है नहीं है, और बाकी जो है सारे के सारे क्या है, Pythagorean है। तो ये दो मेथड्स से आप कर सकते हैं बिल्कुल, और इसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा ताकि एग्जाम में लिखने में कोई दिक्कत ना हो। थैंक यू सो मच, और लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, शेयर जरूर करिएगा। Thank you so much again, bye.